इस एक्टिविटी के लिए लगने वाला सामान बिल्कुल एक कोरा कागज़, उसके साथ ही साथ और एक कोई और रंग का कागज़। अगर रंग का कागज़ ना हो तो और एक आप कोरा कागज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। स्केच पेन या मार्कर और कैंची। आप सभी का आज के एक्टिविटी में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की एक्टिविटी क्या है देखते हैं। आपको देखना है कि इन सारे चेहरों में से कौन सा चेहरा है जो दुखी है या कौन सा चेहरा है जो खुश है। बच्चों, आपको ध्यान से देखना है। फिर आपके पास ऐसे गोल कटआउट रहेंगे जिस पे ऐसे ही कुछ खुश चेहरे और कुछ दुखी चेहरे बने होंगे। आपको क्या करना है, इनमें से अगर मैं जैसे कहूँ कि ये वाला जो है, ये आपको क्या लग रहा है बच्चों, खुश लग रहा है कि दुखी? अगर खुश लग रहा है तो इसे उठाना है और इनमें से कौन सा चेहरा बिल्कुल इसी तरीके से दिख रहा है उस चेहरे पे इसे लगा देना है। ध्यान से देखना है। वापस एक बार देखते हैं। इनमें से देखना है, अभी ये चेहरा देखते हैं। क्या ये चेहरा दुखी है या आपको लग रहा है ये खुश है? देखिए ध्यान से, दुखी है। ओके, तो इसे उठाओ और देखो यहाँ पे कहाँ पे रख सकते हैं, क्या इससे मिलता है? बाजू में रख के देखो। नहीं, ये दुखी तो लग रहा है पर आँखों में से आंसू नहीं आ रहे। नहीं, हाँ यहाँ, तो इसके ऊपर रखना है और इसे मैच करना है। जब आप इसे पूरा करेंगे तो कुछ इस प्रकार से दिखेगा। पालक को आपको बच्चों को प्रोत्साहित करना है और जब वो पहचाने उन्हें शाबाशी देनी है। अगर आपके पास ऐसे ब्लैंक पेपर या ओरिगामी पेपर ना हो जिसके ऊपर आप चेहरे बना सको, आप कोई और पेपर का इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे बच्चों का कौन सा विकास होगा तो वो भावनाएं पहचानना सीखेंगे, खुद की और दूसरों की, यानी कि बच्चे का भावनिक विकास होगा। कोई खुश है या दुखी है ये बच्चा पहचान पाएगा। तो चलिए जल्दी जल्दी एक्टिविटी करके भेज दीजिए। Thank you.